So let's try this question. This is a good question. Uh, so Laplace and Laplace of Laplace of function ft. So Laplace of ft तो we know uh, this is zero से infinity e की power minus pt और f t d t ये होता है। देखो अब ये जो चीज़ आएगी ये फंक्शन ऑफ एफ पी आएगी, तो जब इसका लाप्लास लेंगे तो वेरिएबल जो t है उसको p करना पड़ेगा हमें, ठीक है। सो देखो इसको अगर देखा जाए तो that's why it is better कि इस p को चेंज, क्योंकि जो नया लाप्लास लेंगे उसमें जब वेरिएबल ही एफ पी हो जाएगा हमारा, e की power minus p t d p ऐसा कुछ रहेगा, ठीक है। सो यहाँ पे वेरिएबल t की जगह p है, सो ये p something else we have to take, like कुछ लैम्डा कुछ लेना पड़ेगा, पर इसने जो फाइनल बेसिकली ये वाला पार्ट है कर्नेल का वो p लिया है, इन प्रॉब्लम में उसने वो सोच के रखा है। सो it is better कि ये जो इनिशियल p है इसको हम कुछ और ले लें, ठीक है, क्योंकि इसको तो वेरिएबल होना है। तो इसको we can take let से इसको कुछ ले लेते हैं, x ले लेते हैं, ठीक है। Let's take this as x, so then this will be function of x only, ठीक है। वही what we did that we have taken this p as x, then this will be small fx, ठीक है। Now Laplace of small fx हमें चाहिए, तो ये क्या होगा, this will be zero से इन्फिनिटी e की पावर माइनस p। अब t की जगह देखो यहाँ वेरिएबल x है, तो x small f x d x ये हो गया, ओके। बट यहाँ small f x itself is integration in fact, so zero से इन्फिनिटी e की power minus p x, f x is zero से इन्फिनिटी e की power minus x t capital F t and d t ये है, और इसका जो ओवरऑल इंटीग्रेशन है वो डी एक्स हो गया, because ये जो ओवरऑल है x का फंक्शन ही आएगा, t तो यहाँ वेरिएबल है। सो, अब देखो जीरो से इन्फिनिटी इसमें देखो एंड जीरो से इन्फिनिटी ये with respect to t we are integrating, so e की power minus p x, x as a constant है यहाँ पे, तो इसको हम अंदर ले जा सकते हैं। तो ई की पावर माइनस पी एक्स को अंदर ले जाएंगे तो माइनस एक्स आ गया बाहर, अंदर हो गया पी प्लस टी, ठीक है। और ये जो एफ टी है, this is f t, yes. चलो इसको ऐसा कर सकते हैं ना, क्योंकि लिमिट दोनों में कांस्टेंट, तो वेरी ये जो डी टी और डी एक्स है वो चेंज कर सकते हैं। सो, पहले d x with respect to d x करेंगे, फिर विद रिस्पेक्ट टू टी करेंगे। जब एक्स के रिस्पेक्ट करेंगे तो एफ टी तो कांस्टेंट होगा, that can be taken out, ठीक है। सो ये हो गया हमारे पास ऐसे। तो अब इसको we can write zero से इन्फिनिटी एफ टी, और देखो इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये क्या आएगा, minus one divide by p plus t, और x की लिमिट is zero से इन्फिनिटी, ई की पावर ये तो रहेगा ऐसे कैसा, ई की power minus x p plus t, and d t, right. अच्छा देखो फर्दर p तो पॉजिटिव है ऑफ कोर्स और t is also positive because zero से इन्फिनिटी है t। सो जब ये लिमिट अप्लाई करेंगे तो e power minus infinity वाला पार्ट हो गया zero, so this is zero से इन्फिनिटी एफ टी और ये minus zero minus minus that is plus one divide by, जब जीरो करेंगे तो ये वन हो गया, पी प्लस टी और डी टी, ठीक है। सो ये आ गया हमारे पास जीरो से infinity f t divide by p plus t d t, और this is the answer. Laplace of Laplace of Laplace of t, यही हमें प्रूव करना है। Okay, so this is good question. So this this is this was the the the, the scenario when we used uh, this Laplace to evaluate the, the, the improper integrals. Okay, so I have समझ में आया। Uh, you may try extra problems from M D R. ये जो है advance differential equation part four है, ठीक है।